जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। उर्फी जावेद कभी ना कभी किसी ना किसी मुद्दे को लेकर कुछ ना कुछ सोशल मीडिया पर ऐसा बोल ही देती हैं जिसको कि लेकर वो सुर्खियों में बनी रहती है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। भारत में एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी को लेकर क्या कुछ चलता रहता है उस बारे में तो हम जानते ही। ऐसे में अब उर्फी जावेद ने सदगुरु को टारगेट करते हुए सोशल मीडिया पे कुछ पोस्ट किए, जो कि ऑब्वियस सी बात है, जो लोग सदगुरु जी को फॉलो करते हैं उन लोगों को बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। लेकिन उर्फी जावेद का भी अपना एक फैन बेस है और वो मतलब फैन बेस तो फैन बेस होता है, फैन बेस को तो हम कैटेगराइज नहीं कर सकते, लेकिन उर्फी जावेद का भी अपना ही एक फैन बेस है। मतलब हम सीधे सीधे बस इस बात को यहीं ख़त्म कर देते हैं। तो वो लोग जहां उर्फी के सपोर्ट में आ गए तो वहीं सदगुरु जग्गी वासुदेव के जो सपोर्टर्स हैं वो भी उनके सपोर्ट में थे। अब ये जो पूरी बात हुई है, ये बात दरअसल इस लेवल की है ना कि ऐसा लगता है कि यार ये बात क्यों ही करी जा रही है। अपनी बोल्ड फोटोज़ के साथ साथ बोल्ड लुक से सभी को घायल करने वाली उर्फी जावेद को लाइमलाइट में बने रहना बहुत अच्छी तरीके से आता है और उस फंडे को उन्होंने काफ़ी अच्छे से डिकोड भी कर लिया है। सेल्फ मेड स्टार और स्टाइल आइकन उर्फी ने हाल ही में एक फैशन वीक में अपने शानदार स्टाइल और लुक से लोगों को चौंका दिया था। उनके इस जेस्चर को देखकर कई ट्रोल्स ये सोचने पर मजबूर हो गए थे कि उन्होंने जो पहना चाहती हैं, क्या वो मतलब पहनने के लिए वो किस तरीके से खुद को तैयार करती हैं। वहीं उर्फी बिना जेंडर की परवाह किए फ्रीडम और प्यार का भी समर्थन करती हैं, जिसमें कि एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी भी शामिल है। इसी बीच हाल ही में वो सदगुरु जग्गी वासुदेव द्वारा कही गई बात को लेकर काफी ज्यादा चिड़ी हुई नजर आई। उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी के जरिए सदगुरु पर जमकर भड़ास निकाली। उर्फी जावेद ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर दो पोस्ट शेयर किए। पहली पोस्ट में उन्होंने सदगुरु की खिंचाई करते हुए लिखा कि जो भी इस कल्ट नेता को फॉलो करता है वो मुझे अनफॉलो कर दे। उनके हिसाब से एलजीबीटीक्यू रियल में एक अभियान है। ये सही है कि इस अभियान में शामिल लोग अपनी सेक्सुअलिटी के बारे में फ्री होकर बात करते हैं। एलजीबीटीक्यू समुदाय का प्रतिशत छोटा नहीं है, लेकिन अंदाजा लगाइए कि आपका दिमाग कहाँ है। उन्होंने अपनी दूसरी पोस्ट में एलजीबीटीक्यू मूवमेंट पर अपनी सोच को समझाया। उन्होंने कहा कि इस तरह के प्रचार को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। एलजीबीटीक्यू समुदाय को हमारे सपोर्ट और समर्थन की जरूरत है। सदियों से लोगों को अपनी सेक्सुअलिटी को छुपाने के लिए मजबूर किया जाता रहा है कि वो कुछ और होने का नाटक करें। हमें अभियान चलाने की जरूरत है ये बताने के लिए कि वो जो हैं वो ठीक है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसे प्यार करने के लिए चुनते हैं। आपको बता दें कि उर्फी जावेद ने कई सारे टीवी सीरियल्स में भी काम किया है, लेकिन उन्हें popularity reality show Bigg Boss OTT के जरिए मिली। जब से वो बिग बॉस के घर से बाहर आई हैं तभी से वो काफ़ी ज़्यादा फेमस दिखाई पड़ रही हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि वो अपने कपड़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहती हैं। जहां उनको एक तरफ ट्रोल किया जाता है तो वहीं उनके अजीबोगरीब कपड़े देखकर लोग हैरान भी रह जाते हैं कि भाई क्या ये चीज़ पहनी भी जा सकती है या नहीं। लेकिन उनको इन चीज़ों की परवाह नहीं है। वो साफ कहती हैं कि लोग यही सब देखना चाहते हैं और इसीलिए वो यही सब कर रही हैं। खैर जो भी हो, लेकिन उर्फी जावेद ने जो यहाँ पर बात रखी है, मतलब जो कि उन्होंने बात कही है इस बार जग्गी वासुदेव जी को लेकर, वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी आउट ऑफ द प्रपोर्शन जाती हुई दिख रही है। यहाँ पर बात भले ही उन्होंने जिस भी चीज़ से ली हो, लेकिन उसके बावजूद भी आ, मतलब दिखाई पड़ता है कि यार आप एक बहुत बड़ी कम्युनिटी को लेकर ऐसी बात कर रहे हो जो कि सही नहीं।
खैर, जग्गी वासुदेव जी ने जो अपनी बात रखी थी वो भी उन्होंने बिल्कुल सटीक तरीके से सभी के सामने रखी थी और उसको काफ़ी अच्छे से समझाया भी था। लेकिन बात वही है कि बात का बतंगड़ बनने में देर लगती नहीं है और फिर जब इंसान को ये लगने लगता है कि नहीं वो सबसे ऊपर है और उनसे ऊपर कोई नहीं है, तो उसको कोई रोक भी नहीं सकता। बेशरम रंग आने के बाद से जिस तरीके से उर्फी जावेद की मतलब तारीफें होने लगी थी कि भाई पठान में दीपिका पादुकोण को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि उर्फी जावेद बेहतर है, शायद उसी का नतीजा है कि अब ये जग्गी वासुदेव जी को भी टारगेट कर रही हैं। आप सभी का इस बारे में क्या कहना है comment करके जरूर बताइए। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।